आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। पहले मुख्य समाचार। नए कृषि सुधारों के समर्थन में आज भाजपा ने भोपाल और उज्जैन में आयोजित किए संभाग स्तरीय किसान सम्मेलन। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा, एमएसपी पर उपज की खरीदी रहेगी जारी। आकाशवाणी से चर्चा में केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी बोले, सरकार किसानों के सुझाव सुनने के लिए तैयार। राज्य मंत्रिपरिषद ने डायल हंड्रेड योजना के निरंतर संचालन के लिए करार छह महीने बढ़ाने को मंजूरी दी। दसवीं और बारहवीं की कक्षाएँ अठारह दिसंबर से नियमित रूप से लगेंगी और मौसम विभाग ने कल से और सर्दी बढ़ने की संभावना जताई। अब समाचार विस्तार से। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने किसानों को भरोसा दिलाया है कि न्यूनतम समर्थन मूल्य पर उपज की खरीदी जारी रहेगी, वहीं मंडियों का संचालन भी निरंतर जारी रहेगा। भाजपा द्वारा नए कृषि बिलों के समर्थन में राजधानी भोपाल में आयोजित संभाग स्तरीय किसान सम्मेलन को संबोधित करते हुए कांग्रेस पर कानून को लेकर भ्रम फैलाने का आरोप लगाया। श्री चौहान ने कहा है कि कांग्रेस की पूर्ववर्ती सरकार में कर्ज माफी के नाम पर किसानों को डिफॉल्टर बना दिया गया और मुआवजे का एक पैसा नहीं दिया।
किसान हमारे भगवान, अपनी जनता के हम पुजारी हैं, उसकी सेवा हमारे लिए भगवान की पूजा है। सज्जनों के लिए हम फूल से ज्यादा कोमल है, लेकिन दुष्टों के लिए वज्र से ज्यादा कठोर हैं हम। और ये मैंने कहा आजकल अपन तूफान नहीं है, जहां गड़बड़ हो वहां तोड़ दो।
सम्मेलन को संबोधित करते हुए भाजपा प्रदेश अध्यक्ष विष्णुदत्त शर्मा ने कहा कि किसानों को इस कानून में स्वतंत्रता है कि वो चाहें तो मंडी में या चाहें तो अपने घर से ही व्यापारी से सौदा कर अपनी फसल की कीमत अपनी इच्छा के अनुसार तय कर सकते हैं। उज्जैन में भी आज संभाग स्तरीय किसान सम्मेलन आयोजित किया गया, जिसमें मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और प्रदेश भाजपा अध्यक्ष शामिल हुए। कल भी संभाग स्तरीय किसान सम्मेलन आयोजित होंगे। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने कहा है कि सरकार किसानों और किसान यूनियन के सकारात्मक सुझावों पर बातचीत के लिए तैयार है। आकाशवाणी समाचार से विशेष बातचीत में श्री गडकरी ने कहा कि अधिकतर परिस्थितियों में जब लोगों को समझाना कठिन होता है तो वे भ्रम के कारण बहक जाते हैं। उन्होंने कहा कि राजनीति से प्रेरित कुछ व्यक्ति कृषि कानूनों के बारे में गलत धारणा फैला रहे हैं। उन्होंने कहा कि सरकार किसानों के साथ कृषि कानून के हर मुद्दे पर बातचीत करने के लिए तैयार है। श्री गडकरी ने कहा कि सरकार किसानों के हर सकारात्मक सुझाव को स्वीकार करेगी।
मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में आज मंत्रिपरिषद की वर्चुअल बैठक हुई। इसमें डायल हंड्रेड योजना के लगातार संचालन के लिए पूर्व से अनुबंधित फर्म के साथ निविदा की अनुमोदित दरों पर ही अनुबंध अवधि में छह छह महीने की वृद्धि करते हुए इसे इकतीस मार्च दो हजार इक्कीस तक चलाने की मंजूरी दी। इसके अलावा कैबिनेट ने पूर्ववर्ती कमलनाथ सरकार का फैसला पलटते हुए मध्यप्रदेश रेत खनन परिवहन और भंडारण नियम दो हजार उन्नीस में संशोधन करने की मंजूरी दी। संशोधनों से प्रदेश में रेत खनिज की आपूर्ति अबाधित रूप से संभव हो सकेगी। इससे निर्माण कार्यों को गति मिलेगी और श्रमिकों को रोजगार के अवसर सृजित होंगे। समाचारों में वक्त है ब्रेक का।
कोविड 19 से बचाव और सुरक्षित रहने के तीन उपाय। मास्क लगाएं, दो गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ और मुंह साफ रखें।
स्कूल शिक्षा राज्य मंत्री इंदर सिंह परमार ने कहा है कि कक्षा दसवीं और बारहवीं के विद्यार्थियों के लिए स्कूल आगामी 18 दिसंबर से नियमित रूप से पूरे निर्धारित समय तक के लिए संचालित होंगे। ये निर्णय बोर्ड की परीक्षाओं को ध्यान में रखते हुए लिया गया है। वहीं कक्षा नौवीं और ग्यारहवीं के विद्यार्थियों के नामांकन और उपलब्ध अध्यापन कक्ष के आधार पर प्राचार्य द्वारा स्थानीय स्तर पर कक्षाओं के संचालन पर निर्णय लिया जा सकेगा। देश में कोविड नाइन्टीन से ठीक होने की दर पंचानवे प्रतिशत से अधिक हो गई है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा है कि देश में अब तक कुल चौरानवे लाख बाईस हजार संक्रमित व्यक्ति ठीक हो चुके हैं। इस समय देश में तीन लाख उनतालीस हजार से अधिक सक्रिय मामले हैं। इधर प्रदेश में संक्रमितों की कुल संख्या दो लाख पच्चीस हजार से ज्यादा हो गई है। इनमें से अब तक दो लाख नौ हजार से अधिक मरीज कोरोना को मात देकर अपने घर पहुंच चुके हैं। अब प्रदेश में कोरोना के सक्रिय प्रकरण घटकर बारह हजार के करीब आ गए हैं। शिवपुरी से हमारे संवाददाता ने बताया कि जिले में कोरोना से ठीक होने वालों की दर पंचानवे दशमलव सात पांच प्रतिशत हो गई है। शहडोल में कोरोना के तीन नए मरीज मिले हैं, वहीं चार को डिस्चार्ज किया गया। टीकमगढ़ में पांच नए मरीज मिले, वहीं तीन लोग स्वस्थ हुए। सतना में चौदह, देवास में दस, बड़वानी में बारह, मंडला में तीन, अशोकनगर में दस, झाबुआ में सत्रह, ग्वालियर में उनतालीस नए प्रकरण सामने आए हैं। आगर मालवा के martial art coach Sharad Mandloi ने प्रधानमंत्री NARENDRAMODI के कोरोना के खिलाफ शुरू किए गए जन आंदोलन को अपना समर्थन दिया है। श्री मंडलोई ने कोविड नाइन्टीन से बचाव के लिए मास्क और सामाजिक दूरी का पालन करने की अपील की है।
कोरोना महामारी का आज के दौर में अगर देखा जाए तो जब तक हमारे पास दवाई नहीं, जब तक हमें बिल्कुल भी ढिलाई नहीं करना है और सभी को मास्क लगाकर और दो गज की दूरी का पालन करते हुए और बार बार अपने हाथों को सैनिटाइज करें और हाथ धोएं, इसी में सभी की भलाई है और संक्रमण से हम मुक्ति पा सकते हैं।
अब खबर मौसम की। भोपाल, रायसेन, विदिशा, होशंगाबाद, देवास, शहडोल सहित प्रदेश के कई जिलों में पश्चिमी विक्षोभ के चलते बारिश का मौसम बना हुआ है। हालांकि राजधानी भोपाल में आज बारिश नहीं हुई। रतलाम से हमारी संवाददाता ने बताया कि जिले में सुबह घना कोहरा छाया रहा। उधर इंदौर में रुक रुक कर बूंदाबांदी होती रही। सतना जिले में ठंडी हवाओं के कारण तापमान में गिरावट आई है। बैतूल कलेक्टर राकेश सिंह ने जिले के नगरीय निकाय क्षेत्रों में ठंड से बचाव के लिए अलाव की व्यवस्था करने के निर्देश दिए हैं। मौसम विभाग ने कहा है कि कल के बाद ठिठुरन वाली ठंड शुरू हो जाएगी। मौसम विभाग के अनुसार आगामी दो दिन में न्यूनतम तापमान में कमी आने की संभावना है। विभाग ने अगले चौबीस घंटों के दौरान भोपाल, रीवा, धार, उज्जैन, बैतूल, शाजापुर, आगरमालवा, गुना, अनूपपुर, कटनी, मंडला, दमोह, सागर और छतरपुर जिलों में कहीं कहीं बौछारें पड़ने की संभावना जताई है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। पूर्व केंद्रीय मंत्री और वरिष्ठ नेता सरताज सिंह आज फिर से भाजपा में शामिल हो गए। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने उन्हें पार्टी की सदस्यता दिलाई। बैतूल जिले के नवगठित नगर परिषद घोड़ाडोंगरी के लिए तहसीलदार घोड़ाडोंगरी और नगर परिषद शाहपुर के लिए अनुविभागीय राजस्व अधिकारी शाहपुर को प्रशासक नियुक्त किया गया है। इसी तरह गुना जिले की नवगठित नगर परिषद मधुसूदनगढ़ में भी तहसीलदार को प्रशासक नियुक्त किया गया है। राजगढ़ जिले में प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर योजना के तहत अब तक दो हजार नौ सौ इक्कीस प्रकरण स्वीकृत किए गए हैं। खंडवा जिले के हनुवंतिया में आज से जल महोत्सव शुरू हुआ। सीहोर जिले के बुदनी में आज खेल और युवा कल्याण विभाग ने फिट INDIA कैंपेन के तहत प्रभात फेरी का आयोजन किया। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। नए कृषि सुधारों के समर्थन में आज भाजपा ने भोपाल और उज्जैन में आयोजित किए संभाग स्तरीय किसान सम्मेलन। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा, एमएसपी पर उपज की खरीदी रहेगी जारी। आकाशवाणी से चर्चा में केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी बोले, सरकार किसानों के सुझाव सुनने के लिए तैयार। राज्य मंत्रिपरिषद ने डायल हंड्रेड योजना के निरंतर संचालन के लिए करार छह महीने बढ़ाने को मंजूरी दी। दसवीं और बारहवीं की कक्षाएं अठारह दिसंबर से नियमित रूप से लगेंगी और मौसम विभाग ने कल से और सर्दी बढ़ने की संभावना जताई। बुलेटिन के अंत में आप सभी से एक अपील, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है जरूरी। नमस्कार।